तो नमस्कार दोस्तों, आज बहुत दिन बाद मैं एक नई रेसिपी लेके आया हूँ, वो भी Kashmiri रेसिपी, क्योंकि ये कश्मीर में बहुत ज़्यादा खाई होती है। शायद कईयों ने सुनी हो और शायद कईयों ने ना सुनी हो। तो इसको कहते हैं gogji rajma. Gogji मीन्स shalgam, Turnip. तो ये है शलगम। तो शलगम हम कर लेंगे फ्राई, और Rajma को जैसे भिगो लेते हैं इसको वैसे ही रखना है भिगो के, और इसको बाद में हमने बॉईल कर लेना है ओवरनाइट।
बॉयल कर।
इसको रात को जैसे भिगो दिए, अब ये देखिए Rajma एकदम गल गया और इसको हमने थोड़ा सा बॉईल कर लिया। तो शलगम हमारे रेडी हैं, फ्राई करके काट लिया हमने। तो और जो मसाले पड़ेंगे वो दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले तो ये है टिक्की मसाला, जो Kashmiri मसाला बोलते हैं जिसको, तो ये इसमें ज़रूर पड़ता है। इसमें लाल मिर्च का पेस्ट और बाकी सारे मसाले, लहसुन अदरक। और ये आ गया हमारे पास ज़ीरा, ये पिसी हुई Kashmiri सौंफ है। और ये आ गई हल्दी, और इसके बाद ये आ गया गरम मसाला, ये भी हमने घर में खुद पीसा हुआ है।
गरम मसाला,
और साथ में ये आ गया कोरिएंडर पाउडर, और ये आ गई हींग, तो धनिए का पाउडर आ गया।
कोरिएंडर पाउडर,
साथ में आ गया नमक, और ये आ गया हमारा जो टिक्की मसाला हमने भिगो के रखा है ताकि वो थोड़ा डिल्यूट हो जाए सर्दी की वजह से। और वैसे तो ये जो सब्ज़ी है ये लहसुन प्याज के बिना बनती है, लेकिन आज मम्मा लहसुन और प्याज वाली बना रहे हैं। इसको आप ऑप्शनल डाल सकते हैं, वैसे ना डालो तो ज़्यादा टेस्टी बनती है, और अगर टेस्ट नहीं आ रहा तो आप इसको ज़रूर डाल सकते हैं। तो शलगम हो गए हैं फ्राई, और तेल है पूरा गर्म, और साथ में हम ये मसाला जो है टमाटर प्याज लहसुन अदरक का, उसको हम ये हमने इसको फ्राई करने रख दिया है।
भून लेंगे।
और अब इसमें सारे मसाले हम डाल रहे हैं। ये देखिए आ गया सौंठ आ गई, वो जो होता है कोरिएंडर आ गया, साथ में ज़ीरा आ गया, और साथ में आ गई हमारी सौंफ, और अब हींग डाल दी है हमने। तो अब आएगा इसमें नमक, और एंड में हम इसमें डालेंगे जो Kashmiri मसाला है। तो अब इसको हम मिला लेंगे। हल्दी भी आ गई है, लाल मिर्च डालने की ज़रूरत नहीं क्योंकि वो जो टिक्की मसाला है उसमें लाल मिर्च ही है। तो आप एक काम कर सकते हो, टिक्की मसाला नहीं मिले तो ऑनलाइन देख सकते हो, नहीं तो आप फिर लाल मिर्च डाल लो उसमें। जो Kashmiri मसाला, जिसको टिक्की मसाला कहते हैं, मसाला टिक्की भी कहते हैं, Kashmiri लाल मिर्च का मसाला, तो वो आप डाल लो, उससे एक रंग आएगा और फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा।
Kashmiri लाल मिर्च।
तो ये प्रोटीन और फाइबर का एक बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है। प्रोटीन आ गई Rajma, हाई प्रोटीन है, जिसको Kidney beans कहते हैं, किडनी के लिए अच्छे हैं बहुत। और फाइबर आ गया शलगम, साथ में चावल खाओगे या रोटी खाओगे तो वो भी आपका बहुत अच्छा हो जाएगा।
डायबिटिक्स के लिए Rajma बड़े अच्छे।
और डायबिटिक्स के लिए Rajma बहुत अच्छे हैं। तो ये देखिए पूरा अब पानी सूख गया उसमें से, अब इसका थोड़ा सा तेल निकलेगा हल्का सा, तो फिर हम इसको उसमें Rajma मिक्स कर देंगे। तो अब आ गई बारी, इसमें हमने टिक्की मसाले का जो पानी है वो डाल दिया, लाल मिर्च वाला, और जो बाकी है वो लास्ट में डालेंगे।
थोड़ा थोड़ा सा बाकी लास्ट में।
तो अब इसको होने देते हैं फ्राई, और इसके बाद आगे बता गया है मसाला हमारा रेडी। और इसमें सारे आ जाएंगे शलगम, पंजाबी में कहते हैं गोंगलू, और Turnip आ गया हिंदी में शलगम, और Gogji कहते हैं Kashmiri में शारदा में। तो ये देखिए ये हो गई रेडी। लग रहा है ना जैसे पनीर आ गया इसमें, लेकिन ये शलगम है। अब इसको थोड़ा सा भून लेते हैं इसी में, और फिर इनको डालेंगे हम Rajma में, जो हमारे रेडी है Rajma उनमें डालेंगे, और इसको देंगे प्रेशर। तो झटपट से आपकी सब्ज़ी हो जाएगी तैयार। तो चलिए अब इसका वेट करते हैं कि ये थोड़ा भून जाए और फिर इसको डालते हैं उसमें। ये देखिए मसाले ने तेल छोड़ दिया, जो अदरक लहसुन टमाटर प्याज का मसाला और साथ में शलगम है, भून लिया इसको। अब हम इसको ट्रांसफ़र करेंगे उसमें। तो ये अब डाल रहे हैं इसमें हम। अब इसको देंगे प्रेशर ताकि थोड़ा सा ये ठीक हो जाए।
पानी पानी
और ये जो लगा हुआ है इसमें मसाला, इसमें हल्का सा गर्म पानी डाल के इसको उतार के और उसी मसाले में जो ये बैटर सा बनाया है हमने इसमें डाल देंगे, और ये मसाला और इसको हम प्रेशर देंगे।
गर्म पानी।
तो चलिए मिलते हैं प्रेशर के बाद। अब सिर्फ प्रेशर ही देना है। हो गया रेडी, प्रेशर हमने दे दिया पूरे दस मिनट। अभी भी ये बॉयल हो रहा है। अब इसमें डाल रहे हैं जो बाकी बच गया था फ्लेवर के लिए, और खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। तो ये वही टिक्की मसाला जो हमने भिगो के रखा हुआ था थोड़ा पानी डाल के, तो अब इसको कर लेंगे खाली अच्छे तरीके से। और कलर देखिए इसका कितना बढ़िया आ गया, और लाल मिर्च गरम मसाले का टेस्ट बहुत आ रहा है। ये देखिए Rajma और शलगम, gogji rajma हो गए हैं रेडी। अब इसकी प्लेटिंग करते हैं। प्लेटिंग धनिया डाल के क्या कलर आ रहा है Rajma और शलगम का। तो इसका फ़ायदा ये है कि ये सब सर्दियों में ही आपको खाने को मिलेगा, क्योंकि जो शलगम है वो सर्दियों में ही आते हैं और खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। गर्मियों में तो आप अकेले Rajma ही खाएंगे, Rajma chawal. तो ऐसे ही चैनल को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। Bye bye. और ये आ गया हमारा Rice और साथ में gogji rajma.